तो अभी हम लोगों ने अलिमेंटरी के नाल का जो ओपनिंग स्टक्चर है याने हम जानते हैं कि माउथ इस फर्स्ट पार्ट अब दा अलिमेंटरी के नाल और हमने अभी ये पढ़ा कि जो माउथ है that is consisting of the lips, teeth and tongue और tongue के बारे में भी हम लोगों ने समझा कि किस तरीके से जो tongue है वो उसका जो main function है वो क्या है यदि हम physiology point of view से बात करें तो tongue का main function है taste को perceive करना, taste को receive करना और हमने ये भी समझा कि किस तरीके से जो tongue होती है tongue के underline में जो है neurons होते है different set of neurons होते है और in different set of neurons को ही हम लोग taste buds कहते है और जो भी food हम लोग खाते है उसका taste को receive करके उसे brain तक पहुचाने का काम tongue ही करती है यानि tongue के जो neuron है वह ही करते है तो इस तरीके से अभी हम लोगों ने जो है tongue के बारे में पढ़ा अब tongue के बाद में जो next जो सबसे important जो structure elementary canal या जो buckle cavity है उसका जो होता है वो होता है tooth या teeth हम सभी जानते है कि teeth बहुत important role play करते है क्योंकि जो teeth है teeth का जो main function है वो है investigation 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 में टू से कि to chew the food to chew the food और chewing क्यों जरूरी है chewing is what? it is a process it is a kind of the process in which we reduce we reduce or break down we reduce or break down large food particles into a small one so that to chew mean to say to reduce or break down the large food particle into the small particles so that so that those particles can be what? swallow उन particles को हम लोग निगल सके और वो इसो फेगस से कहां पहुँच सके stomach तक पहुँच सके क्योंकि यदि food particle का size यदि बढ़ा रहेगा तो उसे निगलना मुश्किल होगा और निगलने में या swallow करने में भी problem हो सकती है तो ये main role है किसका teeth का तो आईए अब हम लोग teeth teeth के structure और उनके various types के बारे में अब हम लोग आगे पढ़ने की कोशिस करते हैं so teeth teeth के बारे में जो सबसे main हम human teeth के बारे में बात करते हैं तो human teeth के बारे में सबसे important चीज ये होती है कि we human are human जो है human जो teeth होते है उसे हम कहते है heterodont we call it a heterodont ओके जो हम human है we human are the heterodont hetero mean hetero mean different और we can say the various kind of various kind of और don't mean teeth don't mean teeth कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि जो हम human है हम human heterodont होते है यदि मैं आप से कहूँ कि आप अपने mouth को बंद करके या mouth को open करके भी यदि आप अपने tongue की help से जितने भी आपके teeth है है ना back side से लेके front और फिर back side में upper और lower जितने भी teeth है उन सब के structure को अपने tongue से touch करने की कोशिस करो या यदि आपके सामने यदि mirror है तो उस mirror में इस inner teeth को देखने की कोशिस करो तो जब आप इन teeth को उस mirror में देखोगे या अपनी tongue से उनको यदि आप touch करके महसूस करने की कोशिस करोगे तो आपको पता चलेगा कि हमारे mouth में जो teeth है वो अलग-अलग types के है तो इस तरीके से हम human के mouth में जो teeth होते है वो various kind के होते है अलग-अलग types के होते है that's why we human are called heterodont है ना और heterodont के बाद में अब यदि मैं आपसे एक और चीच कहूँ कि आप कोशिस कीजे अपने tongue की help से या mirror में देख कर कि कितने different type के teeth आपको महसूस होते है या कितने variety के जो teeth है आप उसे identify कर पाते है कि हम human के जो jaw है या हम human की जो बकल के विटी है उसमें four types के teeth होते है इसमें क्या होते है इसमें four types के teeth होते है और इन four types के जो teeth है उसके जो name है वो है the first we call them incisors जो first type होता है teeth का उसे हम लोग कहते है incisor जो second होता है उसे हम लोग कहते है canines उसे हम कहते है canine third जो होता है that we call pre-muller और जो fourth होता है that is called molar that is called molar तो इस तरीके से दी हम देखे तो हमारे जो mouth है उस mouth में जो है four types के teeth होते है first incisors second canines third pre-muller और fourth क्या होगे molar होगे तो अब आईए हम लोग आगे बढ़ते हैं और समझते हैं कि incisors कौन से teeth होते हैं इनका जो shape होता है वो कैसा होता है और इनके functions क्या होते है canines कितने होते हैं इनका shape कैसा होता है और इनका function क्या होता है premolar और molar कितने होते हैं उनका shape कैसा होता है और उनके function कैसे होते तो यहाँ पर हमें दो चीजे याद रखना है अभी कि we human are the heterodont meant to say in our mouth we are having a various kind of teeth and in human being we have four types of teeth and these are incisors canines premolar and molar तो आईए अब हम लोग इनका एक general structure इनके numbers और इनके functions को हम लोग समझने की कूशिस करते हैं So अभी हम लोग ने types of teeth देखा Now we see the shape, numbers and the function of each and every kind of teeth तो जब भी हम लोग teeth की study करते हैं तो teeth की study हम लोग jaw के set में करते हैं है ना हम जानते हैं कि जो हमारी जो buckle cavity है इसमें जो jaw है उस jaw को यदि हम लोग draw करें तो we can draw like this we can draw like this है ना this is a rough representation of each jaw this is a upper jaw and this is a lower jaw और यह जो अपर jaw है that is divided into the two set and the lower jaw is equally also divided into the two set तो इस तरीके से यदि हम कहें तो हमारे mouth में four teeth के sets होते हैं यानि जो jaw है jaw को हम लोग क्या करते हैं हम लोग each jaw को again two set में divide कर देते हैं तो जब भी हम लोग types of teeth या number of teeth की counting करते हैं तो types of teeth और number of teeth की counting हम लोग set wise करते हैं कि किसी भी एक set में कितने incisors है कितने canine है कितने premolar है और कितने molar है तो यदि आप अभी अपने mirror में हाणा आप यदि mirror आप अपने mouth को open करके यदि jaw को यदि आप देखे तो आप उस jaw के जो set है उसे यहां से central से observe कर सकते हैं This is a central axis जो कि हमारे body को to equal part में divide कर रही है तो यदि अपने mouth को open करके जब आप यहां से इस central part से divide करोगे तो इधर का ऊपर वाला जो पूरा होगा वो upper jaw one set होगा जो है lower jaw left side वाला set होगा तो इस set में कितने teeth है और उनके numbers और shape क्या है उसकी study अब हम लोग करने जा रहे हैं तो इस तरीके से यदि हम लोग जब भी किसी भी jaw में set में total number of teeth और उनकी variety के यदि हम लोग बात करते हैं तो उसी के basis पर हम लोग कहते हैं कि हमारे mouth में जो है four types के teeth होते हैं तो यदि हम सबसे पहले यदि बात करें तो सबसे पहले जो teeth होते हैं उन्हें हम कहते हैं we call them incisors what we call them we call them incisors इन incisors का यदि आप general structure देखेंगे तो इनका general structure कुछ इस तरीके से आपको देखने कले मिलेगा यह वाला जो part है यह upper part जो की visible है जो की हम देख सकते है that upper part is called crown that is called crown और यह जो lower वाला जो part है जो की gum में embedded है जो gum से covered रहता है इस part को हम लोग कहते हैं root and this root is not easily visible है न क्योंकि यह क्या होता है gum के अंदर embedded है और gum के अंदर भी जो jaw की जो bone है उसमें क्या रहता है यह उसमें embedded रहता है तो इस तरीके से जो incisors होते हैं incisors को यह दि हम देखे तो इस तरीके से हमें incisors देखने के लिए मिलेंगे तो अभी हम लोग की mature है या हम लोग अभी adult है तो हम adults में जो incisors होते है इन incisors के number 2 होते है है ना एक single set में याने upper jaw का एक set या lower jaw के एक set में इनके जो number होते है वो 2 होते है तो अभी हम number पर ध्यानना देखर क्योंकि हम इसके थोड़ी देर के बाद में tooth formula या teeth formula पढ़ने वाले है तो इसी लिए हम लोग वहाँ पर क्या करेंगे वहाँ पर जो है इनके numbers के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पर incisors जो है incisors देखने में यदि हम सामने से इनका shape देखे तो यह flat होते है almost flat type के होते है और इनका जो mean काम क्या होता है इनका main काम होता bite करना है ना biting इनका main काम क्या होता bite करना यदि मैं आपसे कहूँ कि आप एक apple खाईए या अमरूद खाईए या यदि आपके पास में guava या mango यदि आप खाईए तो सबसे पहले हम mango या apple को अपने जो पीछे वाले जो दूसरी दात है उनकी help से नहीं तोड़ते उसको हम कहां से bite करते है उन्हें हम लोग front teeth से bite करते और जो front teeth जो है उनमें से सबसे major biting में जो role play करते है वो होते है क्या incisors तो incisors का यदि हम function देखे तो इनका main role क्या है इनका role है bite करना their main role to bite what food जो भी food है उसको क्या करना हमें bite करना है तो उस bite करने के लिए हम incisors की help लेते हैं इसके बाद में जो second type के जो teeth है that second type of teeth we call them what we call them canines what we call them we call them canines अब ये canines जो है इन canines को बड़े आसानी से आप पहचान सकते हो है ना आपने यदि कोई भी Dracula की कोई movie देखी है क्या जरूर देखी होगी आप Dracula is a famous character चाहे movies की बात करें चाहे animations की बात करें और Dracula के बारे में बहुत सारी myth है बहुत सारे उसकी stories है और बहुत सारी folklore है तो इस सरीके से जो folklore है उसमें भी जो Dracula है वो किसी ने किसी form में present है हाला कि Dracula is not an Indian character है ना यदि हम उसकी character की बात भी करें तो वो Indian character नहीं है वो Western countries का character है particularly I think England और France like this वहां का वो character है तो यदि आपने Dracula की कोई movie देखी होगी तो उसमें देखा होगा कि वो जो Dracula है अक्सर क्या होता है वो रात के समय जाकता है याने उसको जो बैट या जो चमगादड है उसके equivalent माना जाता है या हम कहते कि वो बैट के form में रहता है वो पिर human की body में transform हो जाता है movies के according तो वो जो Dracula के आपने दात देखे होगे खास कर तो Dracula जो है Dracula के जो दो पैने हुए बस यह है कि Dracula के character में उन canines की जो length है उसको क्या कर दिया गया है बढ़ा दिया गया ताकि एक drama create हो और कुछ अलग type का दिखे तो यहां से यदि आप अपने mirror में यदि अपने teeth को front teeth को देखोगे तो upper के दो teeth और lower के जो दो teeth है उसको यदि आप गौर से देखोगे तो पता चलेगा कि वो बहुत ही पैने और sharp है वो कैसे नुकीले है pointed है तो वो जो pointed जो teeth होते है उनको हम लोग canines करते तो यदि canines को यदि आप mirror में देखने की कोशिस करोगे तो they look like this इस तरीके से ये root part हो जाएगा ये हो जाएगा यदि आप देखोगे तो upper या lower दोनों jaw में दोनों side है आपको इस तरीके से थोड़ा सा one pin pointed लेकिन उपर दो मिलेंगे नीचे दो मिलेंगे और each set में के वल एक मिलेगा तो इस तरीके से जो है इस तरीके से pin pointed जो आपको tooth देखने के मिलेगा वो जो pin pointed tooth है that tooth is what? that tooth is canine अब canine का rule क्या है? canine भी biting में help करता है है ना? और canine जो है खास कर ये जो carnivores animal है carnivores में इन canine का जो size रहेगा इन canine का size ज़्यादा बड़ा रहेगा यदि आप dog की बात करें यदि if you are a pet lover and if you are having a dog or cat in your house तो आप dog or pet no doubt those are the domestic animal those are the docile animal हम उनको पालते है बट यदि हम उनके evolution के समय का बात करें तो ultimately वो क्या है? वो carnivores है हाँ ये बात अलगे कि वो हम उसे dog को रोटी खिला सकते है या food खिला सकते है जो हम खाते है लेकिन ultimately that is what, that is a carnivores इसी तरीके से जो cat है चाहे वो domestic cat हो चाहे जंगल में रहने वाली cat हो जिसे हम लोग चीता या शेर या लायन या टाइगर करते दो जार दा बिग cats तो उनके भी आप दात देखोगे तो उनमें ये जो canine जो tooth होते है वो क्या होते है उनका size ज़्यादा बड़ा रहता है और वो comparatively ज़्यादा sharp रहेंगे तो evolution में ये माना जाता है कि ऐसे organisms जिनमें canine present है वो अपने evolution के किसी न किसी stage में carnivores जरूर रहे है तो हम human हाला कि हम human जो है हम human ने अपनी habit जो है आप में से कुछ लोग herbivores होगे mintus है कि आप लोग vegetarian होगे कुछ लोग non-vegetarian है कुछ लोग mixed है but ultimately हम ये मानते कि जो canines है it is related to the somewhat the carnivorous nature of the mode of nutrition तो इस तरीके से जो ये canines होते और canines जो है canine का भी main function होता है इनका भी main function क्या होता है इनका भी main function होता है bite करना और चीरना फाड़ना है न तो उसके लिए जो है ये canines जो है canines बहुत ज़्यादा help करते इसके अलावा यदि हम लोग बात करें तो इनके अलावा दो और प्रकार के treat होते हैं जिने हम लोग करते हैं प्री मूलर और दूसरे कहलाते हैं मूलर तो आईए अब हम लोग इन प्री मूलर और मूलर के जनरल structure और इनके shape या इनके जो characters है या functions है उसको हम लोग समझने की कोशिस करते तो केनाइन के बाद में केनाइन के बाद में जो treat होते हैं उन्हें हम कहते हैं pre-mullar we call them a pre-mullars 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 why we call them pre-mullars because ये molar के पहले रहते हैं ये molar के पहले होते हैं that's why we call them a pre-mullars तो यदि आप अपनी tongue की help से touch करें तो जो नुकीला जो दात है canine उसके बाजू के यदि teeth को यदि आप टच करोगे तो उसके बाजू के जो two teeth होगे उन्हें हम लोग कहते हैं pre-mullar अब pre-mullar को का यदि हम shape देखें तो pre-mullar का जो shape होता है वो almost इस तरीके का होता है है ना जसमें से ये ये जो lower part है this is a root that is embedded into the jaw under gums and this is a crown part तो अब ये जो crown part है इस crown part को यदि आप touch करो तो आपको पता चलेगा कि जिसका shape ऐसा है वो क्या होगा वो pre-mullar होगा अब pre-mullar की खासबत क्या है कि pre-mullar को यदि आप गौर से देखे तो ये क्या है इस pre-mullar के पास में दो hill area है this pre-mullar has two hill area इसका जो structure है कैसा hilly है hill जैसा है उच्छा है पहाड़ी जैसा है और ये वाला जो area है जहां पर नीचे इस तरी के इसा है grudge है या जहां पर ये क्या है ऐसा धसा हुआ है valley type की है ये valley के कारण इसके पास में two hill area है जो hill है उसे latin में कस्प कहा जाता है जो hill है इस hill को क्या करते है we call it a cusp what we call it a we call it a cusp कितनी hill है इसके पास में it is having two hills one this hill another one is this hill तो जो two hill है two को करते है by जो two है उसको हम क्या करते है by तो it went to say it is having a two cusp mean it is having a by cusp तो इसलिए जो pre-molar है इस pre-molar का जो दूसरा जो नाम है वो है by cuspid teeth ओके जो pre-molar है that is what that is a by cuspid in nature by cuspid का मतलब है by का मतलब है two cusp का मतलब होता है hill like structure it is having a two hill like structure that's why we call them a by cuspid teeth है ना तो इस तरीके से यह है pre-molar होते है यह जो pre-molar के जो number होते है यह pre-molar के number age के अनुसार change होते रहते है है ना तो अब उस पे थोड़ी दर के बाद में हम teeth formula जब पढ़ेंगे तो वहाँ पे यह चीज़े और clear हो जाएगी तो यहाँ पर यह हमें याद रखना कि जो pre-molar है that is also called by cuspid teeth अब ultimately जो pre-molar और जो molar है ना pre-molar और molar का जो काम होता है वो होता है food को grind करना food को क्या करना food को grind करना और उसे क्या करना है grind करके chew करना है और ज्यादा उसके size को reduce करना है क्योंकि जो food है उस food को bite करने का काम किसका था incisors और canine का था अब वो जो आपके mouth के अंदर जो grass है या जो food का large particle है उसको छोटे छोटे swellable size में grind करने का जो काम होता है वो pre molar और molar का होता है तो इस तरीके से यह pre molar का structure है अब यदि हम molar के यदि हम लोग बात करते हैं तो जो molar है molar का structure भी करीब करीब इसी तरीके से होता है जो molar है molar का structure भी approach इस तरीके से ही माना जाता है और लिकिन जो molar का size होता है और जो size है याने उसकी जो width है वो pre-muller से थोड़ी सी ज़ादा होती है तो यदि आप अपने mouth को open करके यदि आप देखोगे mirror से यदि देखोगे तो आपको last में हमारे jaw के आकरी जो दाथ है इन प्री मuller को हम लोग हिंदी में दाड भी कहते है इसे हम क्या कहते है दाड भी कहते है और इसकी भी खाज बात यह होती है कि ये जो pre-muller है different age में इनके numbers क्या होते है बदलते चले जाते है उसको हम लोग teeth formula में आगे समझेंगे तो इस तरीके से जो molar है इस molar का भी काम क्या होता है food को grind करना इनका काम क्या है इन दोनों का काम है कि food को क्या करना food को chew करना ये जो bite किये हुए जो food है उसको छोटे छोटे particles में तोड़ कर छियू करते है grind करते है ताकि उसे हम लोग easily क्या कर सके तो इस तरीके से यहाँ पर अभी हम लोगों को यह चीश समझ में आगने लगी है कि जो human जो है वो heterodont है we human are a heterodont और heterodont के साथ heterodont का मतलब यह है कि हम human के जो mouth है उसमें variety के teeth होते है कितने types के teeth होते है हम human के jaw में we are having a four type of teeth those are incisors, canines premolar and molar incisors और canines जो होते है उनका काम होता है food को bite करना और premolar और molar का जो काम होता है वो क्या करते है food को chew करते है grind करेंगे और ज़्यादा छोटे particles में breakdown करेंगे ताकि हम उसे क्या कर सके उसे हम लोग आसानी से निगल सके तो इस तरीके से यहाँ पर अभी हम लोगों ने teeth उनके types और उनके function को देखा आईए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और समझते हैं कि अब इनके numbers कितने होते हैं और क्यूं इनके numbers अलग-अलग age में change होते चले जाते हैं तो आईए अब हम लोग समझते हैं dental formula है ना dental formula क्या है उसे आगे अब हम लोग समझने की कोशिस करेंगे कि what is a dental formula so now we study the dental formula dental formula और sometime we call it a teeth formula okay so how we can define this one we can define this like the total total numbers of teeth total numbers of teeth present in each set of upper and lower jaw is called is called dental formula तो अभी हमने देखा कि जो upper jaw है उसको हमने ऐसे ड्रौ किया था और जो lower jaw है उसे हमने ऐसे ड्रौ किया यदि हम इसे 20 से डिवाइट कर ले तो this is a first set of upper jaw this is a second set of upper jaw it is a first set of lower jaw it is a second set of lower jaw तो अपर जो और लोवर जो में किसी भी set चाहे हम इस तरीके के set ले ले चाहे इस तरव के set ले ले अपर जो और लोवर जो जो के set में जो total number of teeth होते है उन्हें हम लोग कहते है उसे हम लोग कहते है dental formula तो जो dental formula है वो dental formula जो होता है वो अलग अलग age wise जो dental formula अलग अलग होता है for example यदि आपने अपने परिवार के किसी newborn को देखा होगा तो जो newborn होता है तो अकसर six months से लेकर one year के बीच में जो है उस newborn के जो है teeth धीरे-धीरे emerge out होना चाहलू होते है यहना six months तक usually teeth नहीं आते है लेकिन जैसे जैसे six months से वो one year का होगा तो धीरे-धीरे उसके mouth में different time interval पर different type of teeth वहाँ से emerge out होते है और धीरे-धीरे जो है वो क्या होते है धीरे-धीरे पुरे jaw में teeth आना चालू हो जाते है फिर आपने यह भी देखा है कि अकसर six year से 12 year के बीच में six year से 12 year के बीच में जो है कुछ teeth है वो क्या होते है वो teeth क्या होते है fall off भी होते है वो teeth गिर जाते है तो इस तरीके से अलग-अलग age में अलग-अलग number of teeth हमारे mouth में होते है तो किसी भी upper और lower jaw में जो number of teeth होते है उनके जो numbers होते है उसे ही हम लोग करते है dental formula तो यदि हम dental formula की बात करें तो यदि हम child की बात करें यदि हम लोग child की बात करें ऐसा child जिसकी जो age है up to two year तक है है ना जो child है यदि उसकी age two year की है तो इस two year की age में उसके mouth में जो teeth होगे वो होगे two one zero two upon two one zero two अब यहाँ पर जो two year का जो child है उसके mouth में two one zero two और two upon two one zero two teeth होगे तो अब यह two one zero two क्या है यह किन teeth के number है और किन teeth के बारे में बता रहे है आईए अब हम लोग उसको थोड़ा सा detail में explain करने की कोशिस करते हैं detail में समझने की कोशिस करते हैं Each set of upper and lower jaw is called dental formula and the child of age two year is having this number of formula and this is a dental formula of child of two year old तो अब यह formula क्या है उसके indications क्या है या उसके denomination क्या है आईए अब हम लोग उसको explain करने की कोशिस करते हैं So, यदि child है up to two year of age उसके mouth में जो teeth होगे उन teeth का जो formula होगा वो formula होगा 2 1 0 2 upon 2 1 0 2 It indicates that this is called upper half set and this is called lower half set अब अपर half set की यदि हम लोग बात करें तो यहां पर जो सबसे पहला जो teeth होता है This indicates the number of teeth and this teeth is what? This is a eye यह जो two number है किसका है? I, I याने incisors I याने कौन से teeth? Incisors यह जो one है, this one represents canine Okay, this 0 represents premolar It is represented by P, premolar is represented by P and this 2 is represented, this 2 is number of mm stands for molar तो इस तरीके से जब भी हम लोग dental formula लिखते है तो we always start from a number of teeth of incisors, then canine, then premolar, then molar तो यहां पर एदि हम देखे, तो जो 2 साल तक का जो बच्चा होता है उसके mouth में आपको do incisors मिलेंगे 1 canine मिलेगा, 0 premolar मिलेंगे और it would be having, yeah, he or she would be having what? 2 teeth of molar in a each jaw set है ना? तो इस तरीके से यहां पर जो है, जो child है, इस child के mouth में जो है क्या हो जाएगा? उसका जो formula होगा, वो होगा 2102 clear? अब वहीं पर यदि हम adult sense kid की बात करें, है ना? यदि कोई ऐसा adult है में उसे adult sense की बात करें, जिसकी age जो है near about 15, 16 या 17 के आसपास है तो जो 17 के आसपास का जो क्या करते है adult, मतलब adult sense जो है उसके mouth का जो हम लोग बात करें, यदि हम adult sense की बात करें age of 17 to 20 year तक का यदि हम लोग देखे तो उसके mouth का जो mouth में जो dental का formula होगा या dental set का जो formula होगा that would be 2122 upon 2122 here, this two for incisors, this one for canine, this two for premolar and this two for molar similarly ICPM okay और इस तरीके से यदि हम देखे तो जो adult sense है उस adult sense के mouth में total कितने teeth हो जाएंगे यदि आप इन्हें काउंट करो तो one set में कितने हो रहे है two, one, याने three, four, five, six, seven इस तरीके से एक set में एक upper half या एक lower heart में total seven teeth हो गए कितने set है, four sets है तो यदि आप इसे multiply करोगे तो इस तरीके से 17 से 20 year of old जो adult sense है इसके mouth में approx 28 teeth हो गए फिर जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती है याने यदि किसी की age 24, 25 या 30 के असपास होती है तो कई बार ऐसा होता है कि जो आकरी दाड है है ना, जो दाड है, वो दाड क्या होता है वो वहाँ से निकलना चालू होती है याने जो हमारे सबसे last जो teeth है जिसे हम लोग करते हैं molar वो molar वहाँ से emerge out होना चालू होते है और जब वो molar वहाँ से emerge out होना चालू होते है तो बहुत जादा दर्द होना चालू हो जाता है वो जो gums है, gums में swelling आजाएगी खाना खाने में तकलीफ होती है और बड़े मुस्किल से 2-4 दिन दर्द बना रहता है और तब जादा मूलर जो है वहाँ से हमारे gums में से emerge out होता है और जब वो emerge out होता है तब हमें बड़ी तकलीफ होती है तो उस समय यदि कोई adult है यदि adult है तो उस adult के mouth में या adult का जो dental formula होगा वो होगा 2-1-2-3 upon 2-1-2-3 यह adult का formula है अब इसमें क्या हो रहा है यदि हम देखे तो यहाँ पर incisor, canine, premolar और molar incisor, canine, premolar और molar है ना इस तरीके से यह numbers यह इनका formula है तो यदि हम देखे तो जो 17-20 year of old का जो individual है उसके mouth में या उसके jaw में के single set में 2 molars होते है लेकिन जो adult है उसके jaw set में 3 molars होगे और जब वो जो दाड आती है तो वो जो दाड या वो जो दात या वो जो teeth जब बहार निकलता है उसे हम लोग कहते है what we call it a wisdom teeth what we call it a wisdom teeth we call them a wisdom teeth और जिसे हिंदी में हम लोग कहते है अकल की दाड तो I don't know कि उसको अकल की दाड क्यों कहा जाता है या उसका अकल से क्या संबंध है is there any correlation है या नहीं है नहीं पता लेकिन उसे अकल की दाड जरूर कहा जाता है तो अकल की दाड जब आती है तो लोग साथ ये मानते होगे कि हाँ अब आप बड़े हो गए हो क्योंकि जो 17-18 साल 19 साल की जो उम्र होती है थोड़ी सी लड़कपन वाली उम्र कहीं न कहीं होती है पर जब 24-25 के जब आप हो जाते हो जब आपकी study almost complete हो जाती है when you start doing your job or you participate in a business तो ये माना जाता है कि हाँ अब आप में सोचने समझने की चमता या अपने decision कुद लेने की चमता आ गई शायद इसी लिए उसको अकलदाड कहा जाता होगा तो इस तरीके से जो ये है dental formula है हम human का तो इस तरीके से ये human का dental formula है तो इसमें हमें याद रखना है कि अब to the age of two year की ये हम लोग बात करें तो two year तक का जो बच्चा होता है उसमें क्या होता है इस तरीके से जो है pre-molar नहीं रहेंगे वहाँ पर जब adolescence होता है तो pre-molar भी आ जाता है लेकिन जो wisdom teeth है वो आना बाकी रहता है और इस तरीके से जब वो complete adult हो जाता है तो complete adult होने पर क्या होता है यहाँ पर ये जो formula है ये formula रहेगा complete adult का तो अब ये जो बच्चे और adolescence या adult के जो dental formula है उसमें सबसे main जो difference है वो difference क्या है कि इन adults में चाहे हम adolescence की बात करें या adults की बात करें इनका जो फॉर्मूला है इनका जो डेंटल फॉर्मूला है ये डेंटल फॉर्मूला कहलाता है इस डेंटल फॉर्मूला इस कॉल्ड वाट इस डेंटल फॉर्मूला इस कॉल्ड पर्मानेंट टित फॉर्मूला पर्मानेंट टित फॉर्मूला वी कॉल इट पर्मानेंट टित formula क्यों क्योंकि हम सभी जानते है कि हम human में जो है दो प्रकार के teeth होते हैं in human we are having a two type of teeth हम human में two types के teeth होते है जो पहला जो teeth कहलाता है वो कहलाता है deciduous या temporarily या जिसे हम लोग कहते है दूद के दात या milk teeth कहते हैं जब आप भी छोटे रहे होगे यदि आपने देखा होगा कि जब आपकी उम्र 6-12 यर के बीच में 6-12 यर के बीच में जब रही होगी तब आपने ध्यान दिया होगा कि different time interval पर आपके mouth में से different जो teeth है वो धीरे धीरे क्या हो रहा है धीरे धीरे तूट कर गिर रहे है और जब वो तूट कर गिरते है उनके जगे नए teeth निकल कर आते है तो जो teeth अपने आप तूट कर गिर रहे थे उन teeth को हम都是 काते है that is called a temporary teeth temporary teeth या जिसे हम लोग कहते है milk teeth या जिसे हम लोग decidious teeth भी कहते है ये temporary teeth कहलाते है और उनके जगह जब नय दूसरे जब दात आते है तो वो जो दात आते है वो जो teeth आते है उन्हें हम लोग कहते है permanent teeth उसे हम क्या कहते है we call them a permanent teeth तो इस तरीके से हमें यह याद रखना है कि हमारे mouth में, हमारे jaw में we are having two types of teeth temporary teeth and the permanent teeth तो जो child होता है just up to the age of 12 तक usually जितने भी temporary teeth होते है वो पूरे fall off हो जाते है उनके जगे permanent teeth आ जाते है और इस तरीके से permanent जो teeth है उसका अभी हम लोगों ने dental formula देखा तो adult human के जो permanent teeth है उसका जो dental formula होगा that would be the 2-1-2-3 upon 2-1-2-3 यह formula आपको याद रखना है क्योंकि अक्सर competitive exam में यह dental formula कई बार पूछ लिया जाता है तो यहाँ पर अभी हम लोगों ने समझा कि हमारे mouth में जो है क्या है teeth है उस teeth के जो structure है उन teeth का अभी हम लोगों ने rule और functions और dental formula यह सब समझा तो इस तरीके से इती हम लोग देखे तो हम लोगों ने शुरुआत में समझा था कि बकल cavity की opening हमारे mouth से होती है और जब बकल cavity की opening हमारे mouth से होती है तो हमारे बकल cavity में हमने lips देखा lips के अलावा tongue देखा, teeth देखा और teeth के अलावा होता है salivary gland तो आईए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और समझते हैं कि salivary gland क्या है और इस salivary gland के function क्या होते है तो अभी हम लोगों ने dental formula पढ़ा है इसके बाद में हम लोग salivary gland पढ़ने वाले है लेकिन salivary gland पढ़ने के पहले हम लोग जो simple human tooth है उसका general structure हम लोग समझने की कोशिस करते है और यहाँ पर हम लोग tooth decay को समझने की कोशिस करेंगे तो यहाँ से कई बार question पूछ लिया जाता है तो यदि हम एक general tooth का यदि हम लोग structure ड्रॉव करने की कोशिस करें तो हम ऐसा ड्रॉव कर सकते है कि जो human teeth है उस human teeth को हम लोग कुछ इस तरीके से ड्रॉव करते है यहाँ पर जो है हम general structure को represent कर रहे है तो यहाँ पर यदि हम समझने की कोशिस करें तो यह जो है यह gum है जिसे हम लोग हिंदी में मसूडे कहते है यह जो है यह दोनों तरफ क्या है gum है और यहाँ का जो upper part है हम जानते हैं कि जो हमारे जो tooth है वो क्या है gum में embedded है gum के अंदर embedded रहता है तो जो visible part होता है उस visible part को हम कहते है crown तो यह जो visible part है this visible part of tooth is called crown यह जो gum से जो covered area होता है इस small area को हम लोग कहते है neck of the tooth और जो jaw के अंदर जो jaw की जो bone है उस bone के अंदर यह embedded रहता है जो हाँ पर blood vessels और neuron या nerve terminals की supply होती है इस area को हम लोग कहते है root of the tooth यहां पर यह जो outer most जो cover या outer most जो structure दीख रहा है इसे हम लोग कहते है enamel we call it a enamel this is called enamel और इस enamel की सबसे खास बात यह है कि this enamel is supposed to be a hardest material in human body as well as in earth यदि हम natural hardest material की बात करें तो enamel is supposed to be a hardest material यह इतना hard होता है कि हम जानते हैं कि हम Indians में खास करें थी हम Indians के कई ऐसे religion की बात करें तो उसमें क्या होता है कि वहाँ पर जो dead bodies है उनको cremate किया जाता है है ना उनका cremation किया जाता है उनको जलाया जाता है उनका दहा संसकार किया जाता है तो दहा संसकार करने पर ये देखने के लिए मिलता है कि हमारे बॉडी के लगभग सारे पार्ट्स जलकर आश में कनवर्ट हो जाते है, कुछ बोन्स को छोड़ कर, पर जो हमारे जो टित है या जो टूत है वो उस हाई टेमपरिचर पर, जो पायर की जो हाई टेमपरिचर है उस पर भी ये नहीं जलते है तो इसलिए इन्हें हार्डिस्ट माटिरियल माना जाता है ये जो इनामेल है, इस इनामेल इस कमपोज़ ऑफ दा कैल्शियम, फॉस्पेट और कैल्शियम के अलावा जो दूसरी जो मिनरल से जिसमें कुछ मैगनेशियम के सॉल्ट होते हैं, कुछ फ्लोराइड भी होते हैं, तो इस तरीके से ये जो टूत का जो हार्डिस्ट पार्ट होता है, ये कैल्शियम का बना होता है, हम इन जनरल ऐसा कह सकते हैं, फिर जो इनामेल के अंदर वाला जो पार्ट होता है, उसे हम लोग कहते हैं, डेंटीन, वी कॉल इट डेंटी इस डेंटीन is somewhat delicate, comparatively इनामेल, और इस डेंटीन के अंदर वाला जो पार्ट होता है, यहां पर ही जो आपको एम्टी पार्ट दिख रहा है, अच्छली दिस इस नॉट एम्टी, इस सप्लाइड विद ब्लूर्ड वेसल्स और नियूरॉंस, इस अ वायबल पार्ट अप अप तो यह जो इनर्मोस पार्ट है, यहां पर नियूरॉंस का भी रिच स्ट्रक्चर रहता है, तो जो टूथ को जो भी नियूट्रेंट्स मिलते हैं, वो इनहीं ब्लड वेसल्स के कारण मिलते हैं, कि ब्लड में जो फूड है, वो फूड के सप्लाई यहां पर रेगुलर चलते रहती है, और हमारे जो टूथ है, उसका स्ट्रक्चर क्या रहता है, इंटैक्ट बना हुआ रहता है, अब हम कुछ जनरल इश्यूस की बात कर रहे हैं, कि ओरल हैजीन मेंटेन करना या ओरल हैजीनिटी मेंटेन करना एक हम हम लोग सभी लोग मौर्निंग में उठने के बाद में सबसे पहले हम लोग टूथ को ब्रश करते ही है, जो कि बहुत एश्यंसिल प्राक्टिस है टू मेंटेन दा ओरल हाईजीनिटी, क्योंकि हमारे जो माउथ में जो पाये जाने वाला जो बैक्टेरिया है, उसे हम लोग में जो बैक्टेरियास, वेराइटी के बैक्टेरियास हमारे माउथ में होते हैं, उन्हें हम लोग करते हैं, ओरल माइक्रोबियल फ्लोरा या ओरल बैक्टेरियास, most of them बैक्टेरियास आर एनेरोबिक, अब ये एनेरोबिक क्या है, जो बैक्टेरिया होते हैं, हम जानते हैं कि दो जारदा लिविंग सेल्स, तो अलाइव रहने के लिए, अपार्ट फ्रॉम दफूड, सेल्स रिक्वाइड ऑक्सिजन, तो ऐसे सेल्स या ऐसे माइक्रो और्गनिजम जिनको अलाइव रहने के लिए जिन्दा रहने के लिए ऑक्सिजन की जरुवत होती है, उन्हें हम लोग कहते हैं, एरोबिक बैक्टेरिया, लेकिन ऐसे माइक्रो और्गनिजम जिनको अपनी लाइफ की प्रोसेस को कैरी आउट करने के लिए, जो है oxygen की जरुवत नहीं होती है उन्हें हम लोग कहते है anaerobic bacteria तो हमारे mouth में anaerobic bacteria के जो numbers होते है वो ज़ादा होते है इसलिए आपने ध्यान दिया होगा कि यदि हम morning में brush करते है morning में brush करने के बाद में दिन भर हम लोग कुछ भी खाए पर शाम तक हमें ऐसा कुछ महसूस नहीं होता है कि हमारे मूँ से बदबू आ रही है या हमारा जो mouth है वो fresh नहीं है क्यों? क्योंकि day time में क्या हो रहा है day time में हम लोग बादचित कर रहे है day to day life के activity कर रहे है तो उस बादचित के चलते यहाँ पर air का circulation proper बना रहेगा और यदि यहाँ पर air का circulation proper बना है तो वो जो anaerobic bacteria है उनके numbers नहीं बढ़ेंगे और वो जो हमें नुकसान करते है fall smell लाना, मू में बदबू पैदा करना, दातों के उपर जो है plaque का जमा हो जाना वो सारी process नहीं हो पाती है daytime में, लेकिन रात के समय आपने देखा है कि हम भले ही रात को brush करके भी यदि सोए और जब हम लोग morning में जब सुबह सोकर उठते है, तो हमारा mouth उतना fresh हमें महसूस नहीं होता है, क्यों? क्योंकि रात भर में क्या हुआ, वहाँ पर जो microorganism है, वो microorganism क्या करेंगे, धीरे धीरे anaerobic process करेंगे और उस anaerobic process के कारण हमारे दातों के उपर क्या होगा, प्लैक जमा होना चालू चाएगा, इस anaerobic process के कारण एक और नुकसान होता है, यदि हम रात को सोते समय, या रात को जो हमने dinner लिया है या night का जो meal है, यदि उस meal में हमने sweet चीजे खाई है, chocolate खाई है या कोई ऐसा मीठा भोजन लिया है, या हमने sweet meal लिया है, तो यदि वो sweet meal हमारे दातों में चिपक गया, और सोने के पहले यदि हमने properly brush नहीं किया, तो जो sweet part है चाहे वो chocolate भी हो सकती है, candy भी हो सकती है कोई भी चीज है, या carbohydrate या रोटी या bread का टुकड़ा भी हो सकता है चावल का टुकड़ा भी हो सकता है ये यदि हमारे दातों में ये फसा है, दातों में चिपका है तो ये जो anaerobic bacteria है ये anaerobic bacteria क्या करते है ये anaerobic bacteria जो है उन carbohydrate या वो जो sugar है उस sugar को क्या करते है? anaerobic bacteria ये जो anaerobic bacteria है ये क्या करेंगे? उस sugar को lactic acid में convert कर देंगे और यदि sugar anaerobic bacteria के कारण यदि lactic acid में convert हो गया तो हम जानते हैं कि जो हमारा जो teeth है और teeth में जो cementing material होता है ये जो cementing material है ये mostly क्या है? calcium के salt से मिलकर बने हुए है और जो calcium के salt होते है ये calcium के salt होते है base याने basic substance होते है और ये जो lactic acid है ये इस basic substance के साथ में क्या करेंगे? chemically reaction करेंगे और जब chemical reaction होगा तो धीरे धीरे ये जो inamil की जो protective covering है ये क्या हो जाएगी? ये weak होना चालो हो जाएगी और जब यहाँ पर ये cementing material या जो inamil की covering जो की base से बनी है ये weak होना चालो हो जाएगी तब क्या होगा? now bacteria get one more chance to enter into the this dentine and reach up to where? reach up to this dental pulp जब यहाँ पर acid और base के बीच में chemical reaction होगा तो धीरे धीरे ये जो cementing material है ये क्या हो जाएगा? ये weak होना चालो हो जाएगा and now bacteria will get a chance to enter into this pulp और जब इस dental pulp तक जब ये पहुँच जाएगा तो क्या होगा? dental pulp पर पहुचते से ही क्या होगा? now bacteria has more chance to increase its number और जब इसके number increase होना चालो होगे तो धीरे धीरे यहाँ पर जो pulp है वहाँ पर infection होना चालो हो जाएगा infection होने के साथ साथ वहाँ पर बहुत तेज दर्द होना चालो होगा, gums में swelling आना चालो हो जाएगी और धीरे धीरे जो है जो teeth है वो अंदर से खराब होना चालो होगा और धीरे धीरे वहाँ पर जो teeth है उसका color dark brown या black होना चालो हो जाएगा जिसे हम लोग कहते है dental cavity तो यदि dental cavity से यदि हमें बचना है तो हमें क्या करना होगा यह हमें ध्यान रखना होगा कि यदि हमें dental cavity से बचना है तो what we should do आप को मीठा खाना पसंद आप खूब खाये मीठा खाने में कहीं कोई problem नहीं but what you have to do कि before going to bed you should brush your teeth with a good toothpaste और tooth powder हमें अच्छे brush और अच्छे toothpaste से क्या करना है हमें क्या करना है हमारे जो teeth है उन्हें अच्छे से clean करना है before going to bed और as well as morning में भी तो हम सभी लोग morning में तो करते ही है but there are only few people जो कि रात में सोने के पहले brush करते हैं तो यदि आप अपने gums को अपने teeth को healthy रखना चाहते हैं तो what you should do you should never forget to brush your teeth before going to bed तो इस तरीके से यहाँ पर अभी हम लोगों ने जो human tooth है इस tooth का general structure हम लोगों ने समझने की कोशिस की और हम लोगों ने यहाँ पर जो dental cavity है उस dental cavity को समझने की कोशिस की जब हम लोग इसके question answer करेंगे तो वहाँ पर हम लोग इसका answer भी लिखेंगे कि what is a dental cavity और किस तरीके से होता तो यहाँ पर मुझे उमीद है कि जो हमने अभी यहाँ समझा है वो आपको अच्छ समझ में आ गया होगा तो यह teeth का general structure था आईए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और समझते हैं कि salivary gland क्या है कितने होते हैं उनके numbers क्या है और उन salivary gland के क्या function होते है so now we study the salivary gland यह दि हम salivary gland की यह दि हम लोग बात करें तो we can say the gland that secrates saliva is called salivary gland यदि हम अपने बकल केविटी की बात करें तो इन बकल केविटी there are there are three pairs of saliva gland और इनके चो नाम है that is the first pair is called sublingual lingual mean to say the tongue और sub का मतलब beneath the tongue याने हमारे tongue के नीचे जो salivary gland होती है उसे हम लोग sublingual salivary gland कहते हैं यदि इसको यदि आपको observe करना है तो although we cannot see these gland directly because these are under the various layers of the tissue but secretion को आप feel कर सकते हैं कैसे कि what you do आप mirror देखे और mirror देखकर आप अपने tongue को roll up कीजे once you will roll up your tongue तो अचानक आपको देखने के लिए मिलेगा कि tongue के नीचे जो है water आना चालो हो गया water like substance वहाँ पे release होना चालो हो गया और कई बारे दिया आप tongue को roll करोगे तो ये भी हो सकता कि वहाँ से एक पिछकारी जैसा एक small fountain जैसा liquid बाहर निकलेगा है ना you try तो वो जो liquid वहाँ से emerge out या liquid वहाँ से release हो रहा है that liquid is emerge by the sublingual salivary gland तो there are three pairs of the saliva gland या salivary gland the first is called a sublingual salivary gland second is called submandibular sub-mandibular gland sub-mandibular mandibles these are the lower jaw है ना जो lower jaw है इसकी bones को mandibular bones कहते है और जो inner side में lower jaw के पास में दोनों side है नहीं left और right side दोनों side gland जो होती जो salivary gland होती है उसे हम लोग sub-mandibular gland कहते हैं है ना तो इस तरीके से ये भी saliva release करती है जो third है that is called parotid gland parotid gland ये जो parotid gland है ये parotid gland यदि हम यहां देखे तो aprox यहां पर है ना दोनों कानों के नीचे front side नीचे के तरफ यहां पर internally यहां पर locate रहती है उसे हम लोग कहते है parotid gland तो इस तरीके से हमारे पास में we are having what we are having a three pairs of the salivary gland sublingual mean the bannith the tongue sub-mandibular inside the lower jaw parotid mean the bannith और under the both here तो इस तरीके से ये तीनों जो gland होती है ये तीनों gland salivary gland कहलाती है अभी जो salivary gland जो है ultimately इनका काम क्या है इनका काम है saliva release करना what is their function their function is to release saliva तो आईए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और समझने के कुक्षिस करेंगे कि what is saliva, what is the composition of the saliva and what is the role of saliva now we see the composition and the role of saliva तो यदि हम composition और role of saliva की यदि हम लोग बात करें तो saliva का यदि हम composition देखें तो हम लिख सकते हैं कि approximately 99% of saliva is water the 99% of saliva जो है वो क्या होता है वो water ही होता है अब वो जो 1% है 1% में क्या है remaining 1% is salt, mucus, enzymes होते हैं जो रिमानिंग 1% जो होते हैं, इस वाट, salt, mucous, और enzymes, है नौ, Saliva has, Saliva has, Salivary amylase, that is also called Tylene, okay, Saliva has salivary amylase, that is also called Tylene, is a digestive, is a digestive enzyme, ओके, यह क्या है, एक प्रकर का digestive enzyme है, अब aprox, यदि हम देखे, तो daily है न, aprox हमारे mouth में, aprox 1 से 1.5 लीटर जो Saliva है, यह रोज release होता है, तो हमारे mouth में aprox 1 to wine, 1.5 लीटर जो Saliva है, वो क्या होता है, रोज रिलीज होता है, यह रोज बनता है और रिलीज होता है, इसके अलावा हमें यह याद रखना है, कि Saliva is, Saliva is slightly acidic, जो Saliva है, that is what, that is a slightly acidic, और इसका जो pH होता है, Saliva का जो pH होता है, this is 6.8 pH, तो यह हमें याद रखना, because in many competitive exam, in many competitive exam, यह अक्सर पूछा जाता है, कि Saliva क्या है, या what is a pH of the Saliva, तो इस तरीके से यहाँ पर अभी हम लोगों ने, Saliva के बारे में कुछ, इसके composition के बारे में समझा, आईए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं, कि what is a function, mean role of Saliva, तो यहाँ पर role of Saliva में, यहाँ पर हमने अभी composition देखा, now we further move on to study the various role of Saliva, now we see different role or function of Saliva, role or function of Saliva, तो यदि हम role या function of Saliva के यदि हम लोग बात करें, तो हम लोग कह सकते हैं, कि it facilitate speaking and swallowing of food, मिंटू से कि आपने देखा होगा कि गर्मियों में यदि जब हमें बहुत ज़्यादा प्यास लगती है, तो यदि हमारे body में पानी की कमी होती है, तो हमारे body में Saliva के भी कमी हो जाती है, क्योंकि हम जानते हैं कि हमारे body में या जो Saliva का composition है, 99% of Saliva is a water, तो यदि पानी की कमी हो जाती है तो Saliva कम बनेगा, और जब Saliva कम बनता है तो आपने देखा है कि बात करने में भी तकलीफ होती है, मूँ सूखना चालो हो जाता है, और इसके साथ आपने देखा है कि यदि आपने कोई ऐसा food यदि खाया है, जो dry है या जिसमें water compound कम है तो उसको निगलने में भी हमें क्या होती है, तकलीफ होती है पर यदि Saliva यदि sufficient quantity में यदि है, तो क्या करेगा Saliva जो है उस food को swallow करने में क्या करेगा, तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि जो Saliva it felicitate speaking and the swelling of the food, इसके अलावा हम ये भी कह सकते हैं कि it lubricates food, ये food के लिए lubrication का भी काम करता है, इसके अलावा हम ये भी कह सकते हैं कि it acts as solvent mintoo से, कि यदि हमारा mouth dry है और यदि हम बान लीजे एक sugar का particle हमारे tongue पर यदि हम लोग रखते हैं, तो उसका taste हमें पता नहीं चलेगा, लेकिन यदि हमारे mouth में sufficient quantity में sufficient amount में saliva है और यदि हम एक single particle of sugar रखेंगे तो वो sugar हमारे saliva में dissolve हो जाएगा, और पूरे mouth में वो फैल जाएगा, equally फैल जाएगा और उसका taste हमें पता चलेगा, तो in such way we can say that it acts as a solvent, इसके अलावा it digest starch, what does it do, it digest starch, जो starch है हमारे जो food में जो carbohydrate present होता है mostly वो starch के form में होता है, तो इस starch को absorbable maltose में convert करने के लिए इस starch को absorbable maltose में convert करने के लिए जो enzyme है उस enzyme का नाम है, अभी हम लोग देखा था कि saliva contains what, tylene है न, tylene, okay, saliva contains what, tylene, तो यह जो tylene है, this tylene converts starch into absorbable maltose, तो इस तरीके से tylene यानि जिसको हम लोग salivary amylase करते हैं, it helps in a digestion of what, it helps in a digestion of carbohydrate, इसके अलावा यदि और यदि हम लोग इसके functions के यदि हम लोग बात करें, तो we can write that, it cleans mouth, it cleans mouth का मतलब है यहाँ पर, कि we know कि हमारे mouth में क्या है, bacterias होते हैं, regularly हमारे mouth में bacterias होते हैं, और यह जो bacteria होते हैं, यह क्या होते हैं, कि यह बहुत ज़्यादा अपना effect प्रोड्यूस नहीं कर पाते हैं, because जो हमारा saliva है, at some what extent, it is a acidic, और इसमें जो कुछ enzymes जो होते हैं, वो उस bacteria को क्या करते हैं, develop होने से रोकते हैं, तो इस तरीके से हमारे mouth को क्या करते हैं, clean बनाए रखते हैं, तो इस तरीके से जो है, यहाँ पर यह कुछ basic हम लोगों ने function देखे, किसके? saliva के, तो इस तरीके से जो है, saliva जो है, वो एक बहुत ही important role play करता है, किसमें हमारे mouth की hyacinity को maintain करने में, speaking में, food को swallow करने में, food को lubricate करने में, taste के लिए भी, हाँ, क्योंकि taste buds तक, जो भी हम खाते हैं, वो saliva में dissolve होकर ही पहुचता है, तो इस तरीके से, जो है, saliva यहाँ पर important role play करता है, तो यहाँ पर अभी हम लोगों ने buckle cavity के बारे में समझा, तो buckle cavity में हम लोगों ने, जो है, tongue के बारे में पढ़ा, buckle cavity में हम लोगों ने, जो है, teeth के बारे में पढ़ा, teeth के structure के बारे में पढ़ा, अब हम लोग, इसके बाद में हम लोगों, salivary gland और saliva के functions के बारे में पढ़ा, तो अब आगे हम लोग बढ़ते हैं और देखते हैं एलिमेंटरी के नाल का जो next जो structure है that is a isophagus isophagus के बाद में हम लोग पढ़ेंगे stomach, stomach के बाद में हम लोग पढ़ेंगे small intestine, large intestine, then about liver, then pancreas और किस तरीके से different body parts में जो है digestion, जो एलिमेंटरी के नाल के different parts में अब सुर्ण पूलड़े psychology जो में लिए को जो आई में जिए में ओना आद में तरीके सुर्ण किस अब सब्सवें लोग झाल झाल